श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। तो एक बार फिर से आप सभी लोगों को आज हम लोग बात करेंगे गुरु जी के स्वास्थ्य को लेकर के। काफ़ी ज़्यादा लोग परेशान थे, सबसे ज़्यादा तो लोग परेशान हैं कि भैया गुरु जी इस टाइम पे ठीक हैं कि नहीं, और दूसरा लोग परेशान हैं कि क्या भैया जो कथा है वो 3 मई से होगी या फिर नहीं होगी। तो इन सभी चीज़ों की बात करेंगे, साथ ही साथ आपको मैं वीडियो भी कुछ दिखाऊंगा जिससे ये बताऊंगा कि गुरुजी इस टाइम पे ठीक हैं या फिर नहीं। तो आप लोग के बहुत ज़्यादा कमेंट आए थे इस टाइप के कि भैया गुरुजी ठीक हो गए कि नहीं हो गए हैं, या फिर इस तरीके से फिर से गुरुजी कैसे हैं। तो ऐसे बहुत सारे कमेंट थे, ठीक है। आपको मैं दो ऐसे प्रूफ दिखाने वाला हूं जिससे आप बिल्कुल कंफर्म हो जाओगे कि गुरुजी इस टाइम पे बिल्कुल ठीक हैं और स्वस्थ हैं। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी वीडियो देख लो। अब आप यहाँ पे वीडियो को देखो, मेरे पास दो वीडियो आई है। सबसे पहली वीडियो तो आप देखोगे ना, इसमें लिखा हुआ है अस्पताल से आकर अपने झूले पर झूले हैं पूज्य गुरुजी। ये कहीं से मैंने बनाया नहीं है, ये फेसबुक से ली गई है और इंस्टाग्राम से ली गई है, और यहाँ पर ली गई है उन्हीं के कार्यकर्ताओं के द्वारा। बहुत सारे वहाँ पे काम करते हैं, कुछ को तो पता भी नहीं है कि ये कार्यकर्ता हैं, कौन से हैं, कहाँ से हैं, बट वहाँ पे ही रहते हैं और ये सारी इंफॉर्मेशन है। मुझे नहीं पता कि ये चीज़ें सही हैं कि नहीं है, लेकिन दो फोटो की प्रूफ जो मैंने बात की थी वो मैं आपको दिखाऊंगा। आपको 100% बिलीव हो जाएगा, भरोसा हो जाएगा मेरे ऊपर कि हाँ भैया गुरुजी इस टाइम पे स्वस्थ हैं, ठीक है। पहली वीडियो आपने देखी, एक वीडियो छोटी सी और है जो गुरुजी गुरु माँ के साथ यहाँ पे आरती करते हुए नजर आ रहे हैं। एक लोगों ने यहाँ तक ये भी डाल दिया कि भैया जब गुरुजी झूला झूले थे उसके बाद की फोटोज हैं, उसके बाद की वीडियोज हैं, मेरे पास आई हैं। ये मैंने कहीं से ली नहीं है, काफ़ी लोग भेजते रहते हैं। वही चीज़ यहाँ पे मैं आपको लोग को वीडियो के माध्यम से समझाता हूँ। अब मैं जो फोटो दिखाने जा रहा हूँ वो देखो, वीडियो देख ली ना आपने। अब हम लोग बात करते हैं गुरुजी के स्वास्थ्य की कि मैं किस बिहाफ पे कह रहा हूँ। देखो यहाँ पे एक फोटो आपको दिख रही होगी जिसमें ये वाले जो पर्सन आपको दिख रहे हैं, जहाँ पे मैं एरो शो कर रहा हूँ, ये है समीर भैया। इनको सभी लोग जानते हैं। यहाँ पे ये अपने मित्र के साथ खड़े हैं, उन्होंने कार खरीदी है। परसों की ये फोटो मैं आपको दिखा रहा हूँ, परसों की फोटो है, कार खरीद रहे हैं और उसमें ये शामिल होने के लिए आए हैं, ठीक है। किसी के घर का अगर कोई मेन मेंबर अगर बहुत ज़्यादा सीरियस होगा तो कितना भी सगा दोस्त होगा वो उसके फंक्शन में कभी भी शामिल होने के लिए नहीं जा सकते। और यहाँ पे समीर भैया कहाँ पे गए हैं, उनके दोस्त जो कार खरीद रहे हैं, गाड़ियां खरीद रहे हैं, उसमें सम्मिलित होने के लिए। तो इससे कहीं ना कहीं ये पता चलता है गुरुजी इस टाइम पे बिल्कुल स्वस्थ हैं, सिर्फ उनको बोलने से मना किया गया है, बाकी वो पूरी तरीके से ठीक है, ठीक है। पहली फोटो तो ये है। दूसरी फोटो यहाँ पे आपको दिख रही होगी, ये है आशीष भैया। हम लोग कथा के माध्यम से इनके द्वारा जो भी चीज़ बोली जाती है, अनाउंसमेंट की जाती है, वो सुनते हैं। इनकी कल थी मैरिज एनिवर्सरी, और अगर हमारे घर का कोई भी ऐसा बड़ा सदस्य बहुत अगर गंभीर स्थिति में होगा तो हम लोग की चाहे एनिवर्सरी हो, चाहे बर्थडे हो, चाहे कोई पार्टी फंक्शन की हो, घूमने की फोटोज़ हो, हम लोग कहीं पे भी इंस्टाग्राम वगैरह पे शेयर नहीं करेंगे। लेकिन आशीष भैया ने अपने ऑफिशियल अकाउंट पे अपनी और अपने वाइफ की, मैंने उनकी वाइफ की फोटो को ब्लर कर दिया, भाई किसी की पर्सनल चीज़ें क्यों ही शेयर करना, तो उन्होंने भी शेयर किया है। इसका मतलब जो दो मेन मेंबर थे घर के, एक आशीष भैया और एक समीर भैया, इन दोनों के माध्यम से ऐसी सी फोटो शेयर की जा रही हैं।
इसका मतलब यही है कि गुरुजी बिल्कुल स्वस्थ हैं, चाहे जो वीडियो मैंने दिखाई वो सही है या फिर नहीं है उससे हमें मतलब नहीं है, बट ये परसों की फ़ोटोज़ हैं और ये कल की फ़ोटोज़ हैं, इससे साबित होता है कि गुरुजी बिल्कुल स्वस्थ हैं, सिर्फ उनको बोलने के लिए ही मना किया गया है। बात कर लेते हैं कथा की, तो कथा अभी सिर्फ अप्रैल महीने की कथा को कैंसिल किया गया है, जो कि सिर्फ और सिर्फ 26 या 25 अप्रैल तक चल रही थी। उसके बाद के कथा को कैंसिलेशन करने की कोई भी बात कहीं पे भी कही नहीं गई है, ठीक है। तो आप लोग इस चीज़ के लिए निश्चिंत रहें कि गुरुजी के स्वास्थ्य में कोई गड़बड़ हुई है, बिल्कुल नहीं, गुरुजी बिल्कुल ठीक हैं और उनके जैसे ही वो आएंगे हम लोग उनके स्वागत की तैयारी बड़े ही धूमधाम के साथ करेंगे। और मुझे पूरी उम्मीद है कि गुरुजी बहुत जल्दी हम लोग के बीच में होंगे। कोई उनकी ऐसी वीडियोज़ जो हॉस्पिटल से या फिर उनके घर की होगी, जैसे ही मेरे पास आती है या फिर आप लोग के पास में कोई भी ऐसी वीडियोस रहा करे गुरुजी से रिलेटेड, तो आप हमें इंस्टाग्राम या फेसबुक पे शेयर ज़रूर किया करिए। उसके लिए आपको सर्च करना होगा The Natural Planet 108, वहाँ पे हम लोग बहुत सारी बातें करेंगे। बाकी जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।